नमस्कार साथियों। साथियों, स्वागत है आपका Study Safar Tak के इस एपिसोड पे। साथियों, इंडिया गठबंधन, इंडिया अलायंस, जहां एक तरफ नरेंद्र दामोदर दास मोदी, भारतीय जनता पार्टी, आरएसएस, इन तीनों को एक साथ बहुत बड़ी चुनौती देने की तैयारी कर रहा हो, वहीं पे इंडिया गठबंधन के भीतर संयोजक कौन बने और फिर नीतीश कुमार संयोजक हो अगर या फिर संयोजक न बने, नीतीश कुमार इंडिया गठबंधन के भीतर का चेहरा बने, पीएम का चेहरा बने या फिर न बने, इसको ऊपर जब सवाल धीरे धीरे गहरा रहा हो, सवालों को सुलझाने की जितनी कोशिशें की जाती हो, कहा जाता है कि कई जगहों से इसके ऊपर रिजर्वेशन सामने आ रहा है, कई जगहों से आपत्तियां जताई जाती है। इन आपत्तियों के भीतर इन आपत्तियों के भीतर जो सबसे बड़ा नाम सामने आता है वो नाम होता है ममता बनर्जी, पश्चिम बंगाल के मुखिया, पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी, टीएमसी के मुख्यमंत्री। आखिर ममता बनर्जी और नीतीश कुमार के बीच दिक्कत क्या होता है? अविश्वास का संकट कहां से पैदा हो गया? वर्तमान दौर में कई लोगों के मन में सवाल तैर रहा है और सवाल का ये अविश्वास का संकट दोनों के बीच में पैदा नहीं हुआ जब दोनों इंडिया गठबंधन के भीतर है। अविश्वास का संकट पैदा करने के भीतर कांग्रेस पार्टी ने अपनी भूमिका निभाई हो, ये पक्के तौर पे तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन दोनों के बीच जो अविश्वास और विश्वास के बीच जो झूल रहा है इंडिया गठबंधन, इंडिया अलायंस, जब एक ऐसे दौर में पहुंच रहा है जब लोकसभा चुनाव एकदम सर के ऊपर खड़ा हो, तो उस दौर में, उस समय में नीतीश कुमार भी कोलकाता पहुंच रहे हैं। इसी सत्रह जनवरी को नीतीश कुमार कोलकाता पहुंच रहे हैं, ममता बनर्जी की धुर विरोधी, लेकिन इंडिया गठबंधन के भीतर ममता बनर्जी के साथ खड़ी हुई और पश्चिम बंगाल के भीतर ममता बनर्जी के साथ इस प्रकार चुनावी दो दो हाथ करने की तैयार हैं, जिसके भीतर भारतीय जनता पार्टी को तीसरे स्थान से ऊपर आने का मौका न मिले और उस सीपीएम के कार्यक्रम के भीतर पहुंच रहे हैं। ज्योति बसु इस भारत देश के सबसे सर्वाधिक लोकप्रिय मुख्यमंत्रियों की सूची में शुमार किए जाने वाले ऑल टाइम्स फेवरेट नेताओं की कतार में माने जाने वाले ज्योति बसु, उनके पुण्यतिथि के ऊपर हो जा रहे हैं। साढ़े तेईस साल ज्योति बसु पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री रहे, सीएम रहे, रहे, लैंड रिफॉर्म से लेकर के तमाम तरह के बड़े काम ज्योति बसु ने किए। प्रधानमंत्री पद के ऊपर करीब करीब प्रधानमंत्री बन ही चुके थे ऐसा कहा, लेकिन उनकी पार्टी की पोलिंग ब्यूरो ने जो है कई सारी आपत्तियां उठा दी थी कि उस सरकार का हिस्सा हम नहीं हो सकते जिस सरकार की आर्थिक नीतियों को डिक्टेट करने की स्थिति में वो ना हो। नतीजा ज्योति बाबू प्रधानमंत्री नहीं बन पाई थी। उस उनके कार्यक्रम में, उनके कार्यक्रम में, उनके पुण्यतिथि के कार्यक्रम में नीतीश कुमार कोलकाता जा रहे हैं। जरा ध्यान देने वाली बात है, अगर नीतीश कुमार कोलकाता जाने का फैसला कर लिया, निर्णय कर लिया, तो कई लोगों के मन में एक सवाल चलने लगे कि आखिरकार ममता बनर्जी और नीतीश कुमार के बीच में, दोनों के बीच में जिस तरीके से, जिस प्रकार से एक स्वस्थ प्रतियोगिता के बाद कुछ लोग कहते हैं, कुछ लोग इस मामले को एक अलग नजरिए से भी देखते हैं कि इन दोनों के कारणों से ही इंडिया गठबंधन, इंडिया अलायंस के भीतर तमाम मसले उलझे हुए हैं। मसलन एक तरफ प्रभावी नेतृत्व का मसला यानी संयोजक का संयोजक का मसला और तीसरी तरफ़ जो है कास्ट सेंसस का मसला। इसीलिए दोनों का मत अलग अलग है, लेकिन मामला इतना भर नहीं है। बिहार के नीतीश कुमार और ममता बनर्जी के बीच में, पश्चिम बंगाल के ममता बनर्जी के बीच में एक अविश्वास की जो गड्ढे, जो खाई, जो कई लोग का कहना होता है, कई लोग चर्चा करते हैं, उसकी शुरुआत इंडिया गठबंधन से बनने की नहीं हुई है। उसकी शुरुआत जो है करीब 26 साल पहले ही जी ममता बनर्जी ने तृणमूल कांग्रेस बनाई थी। किन परिस्थितियों में बनाई थी? उन्नीस के भीतर कांग्रेस के अध्यक्ष सीताराम केसरी ने कोलकाता के कांग्रेस में महाधिवेशन बुलाया। उस अधिवेशन के दौरान ही ममता बनर्जी की जिद थी कि पश्चिम बंगाल कांग्रेस के अध्यक्ष सोमेंद्र मित्रा हटाया जाए, सीताराम केसरी सोमेंद्र मित्रा के साथ खड़े थे। और फिर कांग्रेस के अधिवेशन के महाअधिवेशन के पैरेलल बराबर में ममता बनर्जी ने इसके समानांतर अपने प्रोग्राम कर लिया और बहुत भारी उनके भीड़ कार्यक्रम में वो जो उमरी, ममता बनर्जी ने उनसे कांग्रेस, तृणमूल कांग्रेस का नाम दिया। और तृणमूल कांग्रेस जब जनवरी अंठानवे में अपने शक्ल में आई तो तृणमूल कांग्रेस का पहला ठिकाना कौन बन गया और क्या बना? वो पहला ठिकाना तृणमूल कांग्रेस का बना वो एनडीए। तब एनडीए नाम नहीं था, भाजपा प्लस सहयोगी दल का ज़िक्र किया जाता था और उस भाजपा प्लस सहयोगी दल का सबसे बड़े झंडादार जो जो बाद में एनडीए के कन्वीनर बना दिए गए जॉर्ज फर्नांडिस साहब का आवास। जॉर्ज फर्नांडिस को एनडीए के भीतर लेकर के आए। जॉर्ज फर्नांडिस ममता बनर्जी को एनडीए में लाए और दो महीने बाद अपने बिहारी बाबू का सरकार बना, अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री बन गए। और फिर उनके प्रधानमंत्री काल में यानी ऐसे कहे सरकार के शपथ ग्रहण के दौरान ही, यानी 18-19 मार्च उन्नीस को जब मंत्रिमंडल गठन की तैयारियाँ हो रही थी, एक तरफ़ वित्त मंत्री की लड़ाई होती थी। अटल बिहारी वाजपेयी चाहते थे कि चुनाव हारने के बावजूद भी राजस्थान के भीतर कोई सीट गंवाने के, इतने सीट गंवाने के बावजूद भी जसवंत सिंह को मंत्रिमंडल का हिस्सा बनाया जाए, वित्त मंत्री बना जाए, लेकिन संघ ऐसा नहीं चाहता था। नतीजतन जसवंत सिंह का नाम पहले लिस्ट से ड्रॉप किया गया, बाद में आए भी तो विदेश मंत्री बनकर के आए। और दूसरा मामला रेल मंत्रालय का चल रहा था उस दौर में, और रेल मंत्रालय का मामला कितना गहरा था ये बताने की पहले एक बात देख। उस दौर में लालू यादव ने कहते हैं कि एक कॉमेडी है उनका कि ममता जी ने कहा हम बनाते हैं तो रेल लेंगे, रेल। और वो बोले कि नीतीश जी का कहना था, जॉर्ज साहब का कहना होता कि नीतीश कुमार का कहना होता कि हम रेल नहीं छोड़ेंगे। तो फिर पंचायती करने जॉर्ज साहब की सरकार टूट जाएगी। जॉर्ज साहब का कहना कहे कि नीतीश मान जाओ, तो नीतीश जी ने कहा जॉर्ज साहब को खबरदार फिर बिहार से लड़ना नहीं है आपको क्या। तो इस तरह का मामला था, ये मामला था। और रेल मंत्रालय के विवाद कितना बड़ा था, ये उस घटना के तेरह महीने बाद जब अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार एक वोट से गिर गई थी, जिसमें विश्वास मत के ऊपर, उस पर लालू यादव बोलते हुए सबके सामने उस समय के चर्चित विवाद को ला दिया था। रामविलास पासवान संयुक्त मोर्चा सरकार के भीतर यानी छियानवे से अंठानवे के दौरान देवगौड़ा और गुजराल सरकार के भीतर रेल मंत्री थे और रेल मंत्रालय जो है पूर्वी भारत के इलाकों के लिए हमेशा से ग्लैमर वाला नजर आते रहा, चाहे कमलापति त्रिपाठी रहे हो, चाहे ललित नारायण मिश्रा रहे हो, चाहे जॉर्ज फर्नांडिस रहे हो, फिर चाहे रामविलास पासवान रहे या फिर बाद के दौर में नीतीश कुमार, लालू यादव और ममता बनर्जी रहे। रेल मंत्रालय हमेशा से एक ग्लैमर वाला पद इसलिए भी माना जाता रहा क्योंकि रेलवे जो है मध्य वर्ग से लेकर के गरीबों की सवारी हुआ करते थे। आम लोगों का रेलवे से सीधा जुड़ाव होता था। रेलवे का किराया, रेलवे की सुविधाएं, वोट बटोरने का जरिया होता था, अपनी छवि निखारने का एक माध्यम बन गई थी। और रामविलास पासवान ने रेल मंत्रालय के सहारे ही बिहार के भीतर अपने लिए एक ऐसी छवि का निर्माण कर दिया जिसके बाद जो है रामविलास पासवान एक बहुत बड़े नेता के तौर पे उभरते हुए दिखे थे। नीतीश कुमार की दावेदारी थी, उनकी दावेदारी पटना के तट पे थी। अब अविभाजित बिहार जो अभी झारखंड और बिहार के इलाका है उसके मुख्यमंत्री पद के ऊपर थे। ममता बनर्जी की नजर पश्चिम बंगाल के राइटर्स बिल्डिंग पे थी। राइटर्स बिल्डिंग कहे यानी राज्य सरकार का वो सचिवालय जहां से ज्योति बासु शासन कर रहे थे। ज्योति बासु दोनों की इस टसल के बीच में ही अटल बिहारी वाजपेयी और लाल कृष्ण आडवाणी ने पलड़ा नीतीश कुमार के पक्ष में झुका दिया और नीतीश कुमार रेल मंत्री बन गए। और नीतीश कुमार जब रेल मंत्री बन गए तो टीएमसी ने यानी तृणमूल कांग्रेस यानी जिसके आठ एमपी पश्चिम बंगाल से जीत करके आए हुए थे, उसने फैसला किया कि वो भा-, भाजपाई मंत्रिमंडल के हिस्सा नहीं रहेंगे, सरकार को समर्थन देती रहेगी लेकिन मंत्रिमंडल का हिस्सा नहीं होंगे। ममता बनर्जी मंत्री नहीं बने, ममता बनर्जी मंत्री नहीं बनी, टीएमसी का भी कोई मंत्री नहीं बना। रेल मंत्रालय नीतीश कुमार के खाते में आया और जब नीतीश कुमार के हिस्से रेल मंत्रालय आ गया तो लालू यादव के पैरेलल बराबर में बिहार के पिछड़े वर्ग का नेतृत्व आकार लेता हुआ बहुत मजबूती से एक बहुत बड़ी छवि का निर्माण करता हुआ दिखा, जो कि उसके बाद जो है एक ऐसा सत्ता 2005 आते आते बिहार में बनी जो 2000 में बनते बनते असफल जरूर हो गई थी, लेकिन 2005 में जो एक ऐसी सत्ता कायम हो गई जो ना आज तक भारतीय जनता पार्टी उसको हिला पाई, ना आज तक आरजेडी हिला पाई उसको। बल्कि हकीकत यही है, सच्चाई यही है कि बिहार की परिस्थितियों में दोनों को ही नीतीश कुमार की जरूरत होती है और आज वही नीतीश कुमार इंडिया गठबंधन में, इंडिया अलायंस में है। अब ममता बनर्जी की अगर बात करें तो ममता बनर्जी को रेल मंत्रालय कब मिला? ममता बनर्जी को रेल मंत्रालय मिल गया आपको 1999 के भीतर, कारगिल युद्ध के तुरंत बाद या उसी दौरान ही जब, जब एक रेल दुर्घटना हुई थी या जब उसकी नैतिक जिम्मेदारी लेते हुए नीतीश कुमार ने रेल मंत्रालय पद से, रेल मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया। अतिरिक्त प्रभार के तौर पर पेट्रोलियम मंत्री नाइक, नाइक को रेल मंत्री बनाया गया। उसके बाद निन्यानवे के लोकसभा चुनाव के नतीजे आए। चुनावी नतीजे के बाद ममता बनर्जी अटल बिहारी वाजपेयी सरकार से अपनी मांग मनवाने में सफल हो गई और रेल मंत्री बन गए।
वही नीतीश कुमार को पहले भूतल परिवहन, फिर बिहार का सात दिनों का मुख्यमंत्री पद और फिर कृषि मंत्रालय मिल गया था। लेकिन 2001 आते आते डेढ़ साल बीतने के बाद दो रेल बजट पेश करते करते ममता बनर्जी को यह एहसास हो गया कि पश्चिम बंगाल के वोटरों के बीच 30 प्रतिशत से ज़्यादा वोट जो है मुसलमानों का है, अल्पसंख्यकों का है और भारतीय जनता पार्टी के साथ विधानसभा चुनाव लड़ करके कभी भी वो पश्चिम बंगाल के भीतर ज्योति बासु की सरकार को हटाया नहीं जा सकता है। लिहाजा ममता बनर्जी ने एक यूनिक नारा दे दिया बंगाल के भीतर, महाजोट। यानी ज्योति बासु के सीपीएम सरकार को, वाम मोर्चों की सरकार को हराने के लिए महाजोट का नारा दिया कि कांग्रेस, भाजपा और टीएमसी तीनों एक जगह इकट्ठे हो जाए। और महाजोट का नारा सबको पता है कि कांग्रेस और भाजपा कभी इकट्ठे नहीं हो सकते थे, ऐसा हुआ भी नहीं। कोलकाता के पश्चिम बंगाल के भीतर ममता बनर्जी का ये भी कहना था, महाजोट अगर इकट्ठा हो जाए तो महाजोट के मुख्यमंत्री एक चौधरी थे, कांग्रेस के नेता बनाए जाने चाहिए थे, यानी बरकत कुछ ऐसे करके भी गनिका, ये भी का गनी के चौधरी कुछ थे, बरकत खां उनको कहा जाता था, वो भी काफी लोकप्रिय थे, चुनाव नहीं हारते थे, लेकिन वो महाजोट का प्रयोग जो है विफल हो गया। और जिन नेता के कि जॉर्ज फर्नांडिस ने, और फिर वहां पर जिन जॉर्ज फर्नांडिस ने ममता बनर्जी को भाजपा के साथ जोड़ने में बड़ी भूमिका निभाई थी, उनके ऊपर जिस तरीके से तहलका स्टिंग उनके पार्टी के ऊपर भारी पड़ गया, उसके बाद ममता बनर्जी ने उसी का बहाना लेकर के भारतीय जनता पार्टी से विधानसभा चुनाव के ठीक पहले अपना नाता तोड़ लिया, उनसे हट गए, वो अलग चुनाव लड़ने चले गए, कामयाबी नहीं मिली। फिर भारतीय जनता पार्टी के साथ वापसी की कोशिशें की, 2004 के आसपास में वापसी भी कर गई, कामयाबी फिर नहीं मिली। और इस दौरान ममता बनर्जी ने केंद्रीय मंत्रिमंडल से जो राइटर्स बिल्डिंग की जो चाहत थी उनकी, केंद्रीय मंत्रिमंडल और भारतीय जनता पार्टी के साथ जब छोड़ा, अटल बिहारी वाजपेयी ने वापस रेल मंत्रालय नीतीश कुमार को दे दिया। अब सोच सकते हैं कि रेल मंत्रालय की लड़ाई जो, जहां पर एक तरफ नीतीश कुमार रेल मंत्रालय के रास्ते पटना सचिवालय पहुंचना चाहते थे, उसी रेल मंत्रालय के रास्ते जो है ममता बनर्जी राइटर्स बिल्डिंग पे काबिज होना चाहती थी। आगे पीछे पाँच छह साल आगे पीछे दोनों कामयाब हो गए। 2005 में नीतीश कुमार पटना के तट पे और 2011 में कांग्रेस के साथ जाकर के एक बार फिर से रेल मंत्री बन करके और फिर रेल मंत्रालय के साथ साथ जो है रेल मंत्रालय के बाद 2011 में बंगाल के भीतर 34 साल पुराने वाम मोर्चे की सरकार को उखाड़ फेंकने में ममता बनर्जी ने जो कामयाबी हासिल कर ली, उसकी दूसरी मिसाल जो है उतनी बड़ी लोकतांत्रिक क्रांति आजाद भारत के भीतर, जहां पर नस नस में वामपंथ भरा हुआ था, उस बंगाल के भीतर वामपंथी सरकार को उखाड़ फेंकने में ममता बनर्जी ने कामयाबी हासिल कर ली।
करीब करीब बारह तेरह सालों साल से दोनों एक साथ मुख्यमंत्री रहे हैं अपने अपने प्रदेश में, चाहे मोहन, मनमोहन सिंह का दौर हो, चाहे फिर नरेंद्र मोदी जी का दौर हो। 2011 से दोनों मुख्यमंत्री हैं, नीतीश कुमार तो छह साल पहले से ही थे 2005 से ही और छह से ही, और दोनों राष्ट्रीय महत्वाकांक्षाएँ दोनों मुख्यमंत्री की अपनी महत्वाकांक्षाएँ हैं। और ऐसा नहीं हर किसी का होता है, उत्तर प्रदेश के गुजरात के मुख्यमंत्री की राष्ट्रीय महत्वाकांक्षा थी, उत्तर प्रदेश की भी, मतलब हर किसी का होता है। सबने देखा भारतीय जनता पार्टी के भीतर लाल कृष्ण आडवाणी से लेकर के नरेंद्र मोदी जी तक का सफर कैसे तय हुआ। गुजरात के मुख्यमंत्री की राष्ट्रीय महत्वाकांक्षा की चर्चा जाए होती है, जो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री शरद पवार की भी रही। शिवराज सिंह चौहान के बारे में तो लाल कृष्ण आडवाणी ने खुलकर के उनके समर्थन में बयान दिया था। जब 2013-14 के दौर में भारतीय जनता पार्टी के अंदर प्रभावी नेतृत्व का सवाल था, कहा जा रहा था कि पुरानी पीढ़ी की जगह नई कोई पीढ़ी के किस नेता के हाथ में कमान दी जाए, सौंपी जाए, तो लाल कृष्ण आडवाणी ने खुल करके शिवराज सिंह चौहान के पक्ष में उतरा था और वो पक्ष नरेंद्र भाई कभी भूल नहीं रहे थे। नरेंद्र दामोदर दास मोदी को मौका मिल गया और मौका कब मिला? मौका मिल गया 2023 के दिसंबर में, एक महीने पहले, और मौका शिवराज सिंह चौहान के ऊपर भारी पड़ गया और उन्हें हटा दिया गया। नीतीश कुमार और ममता बनर्जी के साथ जो परिस्थितियाँ एक तरफ रेल भवन और इन दोनों विवादों के बीच में एक बहुत बड़ा विवाद तब हो गया जिसके भीतर नीतीश कुमार ममता बनर्जी एकदम आमने सामने आ गए थे। यहाँ तक कि ममता और सीपीएम भी कई मुद्दों पर एक हो गए, लेकिन सीपीएम ने मुद्दा नहीं बनाया, ममता बनर्जी एक्सपोज होकर के सामने आ गए। वो मामला होता है 2001 के भीतर, जो उन्नीस सौ छियानवे के रेल बजट में छह नए रेलवे जोन की बात की थी रामविलास पासवान ने, वो छह नए रेलवे जोन में एक जोन बिहार, बिहार के हाजीपुर में बनना था, पूर्व मध्य रेलवे, उसके लिए डिवीजन तय करने और जोन को पूर्ण रूप से आकार देने की बात आई थी। तो बिहार के भीतर नीतीश कुमार जब रेल मंत्री थे केंद्र के भीतर, तो धनबाद डिवीजन को लेकर के ममता बनर्जी और नीतीश कुमार आमने सामने आ गए थे। धनबाद डिवीजन जो है पूर्व रेलवे कोलकाता का हिस्सा था और ममता बनर्जी चाहती थी कि धनबाद डिवीजन पूर्व रेल कोलकाता का हिस्सा ही रहे। धनबाद डिवीजन को लेकर के इतनी मारामारी क्यों? नीतीश कुमार चाहते थे कि नए बनने वाले हाजीपुर जोन यानी पूर्व मध्य रेल के भीतर धनबाद आ जाए। ममता बनर्जी चाहती थी कि पूर्व मध्य रेल न जा करके हम धनबाद डिवीजन पूर्व रेलवे को कोलकाता में रहे। दरअसल धनबाद डिवीजन इस देश में सबसे ज्यादा माल ढुलाई से कम कमाई करने वाला डिवीजन। रेलवे के लिए कहा जाता है कि दोनों हाथों में लड्डू है धनबाद डिवीजन के भीतर। सिंगरौली से लेकर के धनबाद तक का पूरा का पूरा कोयलांचल का जो बेल्ट है, उस इलाके का जो रेलवे लाइन है धनबाद डिवीजन के अधीन आती है। जरा आप सोचिए कि कोयल, कोयले की ढुलाई, खनिज पदार्थों की ढुलाई, माल ढुलाई का जो बहुत बड़ा हिस्सा रेलवे के पास जो पैसा आता है वो उसी से होता है। और धनबाद डिवीजन की कमाई जो है भारतीय रेलवे के लिए किसी भी अधिकारी से आप जानेंगे तो वो बताएंगे कि भारतीय रेल के लगभग सत्तर डिवीजन अभी है, उन सत्तर डिवीजन के भीतर यात्री सेवाओं से नहीं, मतलब दिल्ली डिवीज़न की कमाई जो है और माल ढुलाई से धनबाद डिवीज़न की कमाई दोनों जो है एक नंबर पे होते हैं। एक यात्री के मामले में, दूसरा माल ढुलाई के मामले में। माल ढुलाई का पैसा और यात्री परिवहन से कई गुना अधिक होता है। उस पूरे पैसे को कहीं ना कहीं कोलकाता डिवीज़न अपने डिविडेंड में दिखाए, अपने लाभांश में दिखाए, जो बंगाल के भीतर अवस्थित है। ये लड़ाई ममता बनर्जी और नीतीश कुमार के भीतर खुल करके सामने आई थी और अंततः जीत नीतीश कुमार की हो गई थी। धनबाद डिवीज़न जो है पूर्व मध्य रेल का हिस्सा बन गया और आज भी पूर्व मध्य रेलवे का हिस्सा है वो। तो एक नहीं, और अभी का केवल विवाद नहीं है ममता बनर्जी और नीतीश कुमार का विवाद। रेलवे से शुरुआत हुआ विवाद संयोजक और प्रधानमंत्री पद तक आता हुआ दिख रहा है, तो उसके आधार ऐसे ही नहीं है। देखते रहिए।